हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome back my channel TargetTeacherJob। मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTeacherJob में। तो दोस्तों आज हम BEd द्वितीय वर्ष इतिहास शिक्षण के विषय में पढ़ेंगे और ये है आपका लेक्चर नंबर 43। तो दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन पढ़ने से पहले हम आपको इन्फॉर्म करना चाहते हैं कि आपका फर्स्ट पेपर शिक्षण के सिद्धांत एवं विधियाँ और फोर्थ पेपर जनसंख्या शिक्षा एवं पर्यावरण शिक्षा का यूपीएच पूरा कंप्लीट हो गया, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। और इसके अलावा आपको टेलीग्राम चैनल पर भी BEdClasses के नाम से ये सारे लिंक वहाँ पर अवेलेबल मिलेंगे, तो आपको जहाँ भी सुविधा होगी पढ़ने में वहाँ से आप अपनी स्टडी करिएगा। तो दोस्तों चलिए देखते हैं इसमें क्वेश्चन है, एक अध्यापक के रूप में क्षेत्र भ्रमण के नियोजन, संगठन तथा कार्यान्वयन का वर्णन करें। दोस्तों ये आपके सिद्धार्थनगर यूनिवर्सिटी 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। दोस्तों ये क्वेश्चन आपको इसमें बस आज हम इसमें कुछ भी ज़्यादा नहीं है, बस आपको डिस्कस करना है, क्योंकि आप भी जब अपने स्कूल के माध्यम से, अपने विद्यालय के माध्यम से कभी ना कभी ऐतिहासिक टूर पर गए होंगे तो वही सारी चीज़ें आपको एक बार याद आ जाएंगी जब इस तरह के क्वेश्चन आप देखेंगे। तो यहाँ पर हम बस डिस्कस करना है, यहाँ पे और कुछ बस मेन मेन पॉइंट जो है उस पर डिस्कस कर लेना है। तो चलिए देखते हैं इसमें क्षेत्र भ्रमण का नियोजन। अब दोस्तों जब आप टूर पर गए थे तो आप एक छात्र थे, लेकिन अब यहाँ पर आप एक छात्राध्यापक छात्राध्यापिका हैं, तो इसलिए आपको अब एक शिक्षक के नज़रिए से आपको यहाँ पर पढ़ना है कि एक शिक्षक जब अपने छात्रों को क्षेत्र भ्रमण पर ले जाता है तो वो किन किन चीज़ों की तैयारी करता है। तो चलिए देखते हैं इसमें जो जो मेन पॉइंट है, देखने से ही हमको समझ में आ जाएगा कि क्या क्या चीज़ें एक शिक्षक के माध्यम से तैयारी होती है, किन किन चीज़ों की। तो यहाँ पर हम देखिए, इतिहास शिक्षण के लिए यह आवश्यक है कि छात्रों को अपने समाज का इतिहास जानने को प्रेरित किया जाए। जो भी छात्र हैं उन आपकी कक्षा के, उनका क्या समाज रहा है उसको जानने के लिए इतिहास पढ़ने के लिए प्रेरित किया जाए। समाज के अंदर कुछ ऐतिहासिक वस्तुएं होती हैं जो छात्रों द्वारा भ्रमण के समय देखी जाती हैं। जैसे अगर आप आगरा तथा उसके आसपास के क्षेत्रों में बालकों को ले जाकर ऐतिहासिक वस्तुओं का दिग्दर्शन कराया जाए तो मुगल काल के इतिहास के बारे में प्रत्यक्ष व ठोस ज्ञान प्राप्त हो सकता है। वैसे तो नियोजन कई तरीके से किए जा सकते हैं, परंतु भ्रमण के नियोजन में निम्न चार बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए ये बताया जा रहा है कि किस तरह से छात्रों को ऐतिहासिक इमारतों, ऐतिहासिक स्थलों का दर्शन करा करके प्रत्यक्ष रूप से दर्शन करा करके, प्रत्यक्ष रूप से दिखा करके उन्हें उनके ज्ञान में तो वृद्धि की जाती है, साथ ही वो अपने आप को इतिहास से कनेक्ट कर पाते हैं और ये जान पाते हैं कि वो जो वस्तुएँ थी वो किस काल की थी, किस तरह से वहाँ का जो खान पान, रहन सहन, हर व्यवस्था कैसी थी, इसके विषय में वो जान पाते हैं जब वो ऐतिहासिक स्थलों से प्रत्यक्ष रूप से प्रत्यक्ष रूप से देखते, सुनते और समझते हैं। तो यहाँ पर हम देखें भ्रमण के नियोजन में निम्न चार बातों का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। इसमें हम देखेंगे पहला है विभिन्न दलों का गठन एवं दायित्व सौंपना। भ्रमण पर जाने वाले विभिन्न छात्रों को टोलियों में विभाजित किया जाए। प्रत्येक टोली का एक नायक हो, प्रत्येक नायक के सदस्य के व्यक्तिगत दायित्व हो। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करें कि विभिन्न दलों का गठन एवं दायित्व सौंपना, जो भी, जब भी एक शिक्षक अपने छात्रों को क्षेत्र भ्रमण पर लेकर जाए तो वहाँ पर छात्रों की टोली बनाए और साथ ही अलग-अलग टोलियों के जो भी नायक हों उन नायक को उनके दायित्व को सौंपा जाए। अलग-अलग जो भी टोली के अलग-अलग नायक होंगे तो उनके नायकों को यानी कि उनका जो मॉनिटर होता है उसको उनके दायित्व सौंपे जाएं। शिक्षण के लिए ये आवश्यक है कि शिक्षक उन्हें विभिन्न दलों में विभक्त कर दे, पुनः उनके नेता चुन ले। इन विभिन्न दलों को विभिन्न दायित्व सौंप दे, जैसे किसी को सफाई का दायित्व, किसी को खाने, किसी को अन्य व्यवस्था आदि सौंप दी जाए। यह विभाजन छात्रों की रुचि एवं क्षमता के अनुसार होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर एक शिक्षक के माध्यम से छात्रों की अलग-अलग टोली बनाई जाए, उसमें नायक बनाए जाएं और साथ ही जो बच्चा जिस क्षमता के लायक है कि वो क्षमता रखता हो और साथ ही वो जिस चीज़ में रुचि रखता हो उसी तरह के उसके दायित्वों को भी सौंपा जाए, जैसे कि सफाई का दायित्व हो, खान, किसी को खाने, किसी को अन्य व्यवस्था के दायित्व को सौंप दिया जाए। तो दोस्तों ये पहला पॉइंट हो गया कि विभिन्न दलों एवं गठन एवं दायित्व सौंपना। और दूसरा दोस्तों एक बार इसमें हम डिस्कस कर ले रहे हैं तो इसमें हमें रटने की कोई आवश्यकता नहीं है, बस हम डिस्कस कर ले रहे हैं। तो अगर इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं तो हम आसानी से लिख ले जाएंगे। नंबर टू पर हम देखें उचित संपर्क की व्यवस्था। यदि छात्रों की संख्या अधिक है तदनुसार टोलियों की संख्या भी अधिक है तो शिक्षक टोलियों के इंचार्ज द्वारा आवश्यक संपर्क रखे, इससे अनुशासन एवं व्यवस्था बनी रहती है। तो दोस्तों यहाँ पर उचित संपर्क की व्यवस्था का क्या मतलब है कि जो भी टोली बनाई जाए उन टोलियों के जो भी नायक हैं उनसे शिक्षक का संपर्क होना चाहिए, जिससे कि जो भी अनुशासन व्यवस्था है उसको मेंटेन किया जा सके। क्योंकि जब एक शिक्षक कक्षा में इस तरह के छात्रों को कंट्रोल करता है तो वही चीज़ें तो अब बाहर क्लास के गए हैं तो कहीं ना कहीं छात्रों को वहाँ पर भी कंट्रोल करने की आवश्यकता होगी, क्योंकि वहाँ भी छात्र वही सारे शोर शराबे या उदंडता कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों का शिक्षक को ध्यान देने के लिए, शिक्षक को निगरानी रखने के लिए वो टोलियों के जो भी नायक हैं उन नायक को से संपर्क रखेंगे, उन नायकों से संपर्क रखेगा शिक्षक और साथ ही जो भी अनुशासन व्यवस्था है उस पर भी ध्यान रखेगा। तो दोस्तों यहाँ पर दो पॉइंट हम देख चुके हैं, या यहाँ पर तीसरा पॉइंट हम देखेंगे, यात्रा प्रदेश के ऐतिहासिक तथ्यों की सूची। योजना की तृतीय महत्वपूर्ण बात यह है कि जिस क्षेत्र की यात्रा पर जा रहे हैं उस क्षेत्र में अध्ययन किए जाने वाले बिंदु पर शिक्षक विचार करके पूर्व सूची बना ले। इस सूची में स्थलों के नाम, ऐतिहासिक महत्व, बातों को शिक्षक लिखे, पुनः इसकी प्रतियां छात्रों को वितरित कर दे। इस प्रकार नियोजित यात्रा से अधिक लाभान्वित हो सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर शिक्षक छात्रों को जहाँ भी उसे यात्रा पर ले जाना है उसकी सूची पहले से मेंटेन करके रखे और साथ ही जिन जिन स्थलों पर उन्हें जाना है उन स्थलों के बारे में शिक्षक वहाँ पर सूची में सारी चीज़ें मेंटेन करके देगा, जिससे कि छात्रों को उस ऐतिहासिक स्थल के विषय के बारे में पहले से पता होगा तो वहाँ पर वो चीज़ें वो और अच्छे से देख पाएंगे। इससे छात्र जान सकेंगे कि किन किन चीज़ों को उन्हें गौर से देखना है और उन्हें निष्कर्ष लिखने हैं। परंतु इसके लिए शिक्षक को पहले उस क्षेत्र का पूर्ण ऐतिहासिक ज्ञान होना चाहिए, अन्यथा उक्त यात्रा शैक्षणिक दृष्टि से सफल नहीं होगी। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि जो शिक्षक जिस जगह अपने छात्रों को क्षेत्र भ्रमण पर ले जा रहा है उस जगह की शिक्षक के माध्यम से पहले से ही उस जगह की शिक्षक यात्रा कर चुका हो, जिसके माध्यम से शिक्षक को ये सारी जानकारी होगी कि उक्त चीज़ें कहाँ पर कौन सी महत्वपूर्ण चीज़ है और उसके विषय में छात्रों को कैसे बताना है, और वो सारी सूची के माध्यम से छात्र पहले से पढ़े रहेंगे तो कहीं ना कहीं शिक्षक को इन सब चीज़ों से अधिगम कराने में छात्र को आसानी भी होगी और वो प्रत्यक्ष रूप से छात्रों को समझा पाएंगे। और एक तरह से ये जो शैक्षणिक दृष्टि से ये यात्रा तभी सफल होगी जब एक शिक्षक इन सब चीज़ों के बारे में पहले से भ्रमण कर चुका होगा, पहले से जानकारी रखेगा। अब हम देखते हैं यहाँ पर नंबर फोर पॉइंट, मार्गदर्शकों की व्यवस्था। चतुर्थ महत्वपूर्ण बात यह है कि विभिन्न प्रकार के स्थलों के लिए विभिन्न विषयों के विशेषज्ञों की यदि व्यवस्था हो तो और उत्तम होगा। इतिहास के छात्रों के लिए ऐतिहासिक स्थलों के विशेषज्ञों का होना अनिवार्य है। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें, जिन जगहों पे शिक्षक अपने छात्रों को क्षेत्र भ्रमण पर ले जा रहा है, वहाँ के लिए मार्गदर्शक की आवश्यकता होनी चाहिए, जिससे कि वहाँ के विशेषज्ञों के विषय में, जिससे कि वो सही ढंग से समझा पाएँगे और जो भी उनकी बारीकियाँ उसके बारे में बता पाएँगे। यहाँ पर हम देखें क्षेत्र भ्रमण संगठन। एक सफल शैक्षणिक ऐतिहासिक भ्रमण के लिए आवश्यक है कि इतिहास शिक्षक इस पर विचार करे कि ऐतिहासिक भ्रमण का संगठन किस प्रकार किया जाए। ऐतिहासिक भ्रमण का संगठन निम्न तरीके से किया जाना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर क्षेत्र भ्रमण का संगठन किस तरह से किया जाना चाहिए, इसके पहले ये जो चार पॉइंट हम देखे हैं, यहाँ पर ये चार पॉइंट भ्रमण के नियोजन में निम्न चार बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए, जिसमें चार पॉइंट हैं। विभिन्न दलों का गठन एवं दायित्व सौंपना, दूसरा था उचित संपर्क की व्यवस्था, और तीसरा है यात्रा प्रदेश की ऐतिहासिक तथ्यों की सूची, और चौथा है मार्गदर्शकों की व्यवस्था। तो दोस्तों ये चार पॉइंट आप पॉइंट बस याद रखिएगा, बाकी सब तो आप हम डिस्कस कर ही चुके हैं, तो डिस्कस करने से इसमें रटने वाली कोई बात ही नहीं है। तो फिर चलिए यहाँ पर क्षेत्र भ्रमण का संगठन देखते हैं। एक सफल शैक्षणिक ऐतिहासिक भ्रमण के लिए आवश्यक है इतिहास शिक्षक इस पर विचार करें कि ऐतिहासिक भ्रमण का संगठन किस प्रकार किया जाए और ऐतिहासिक भ्रमण का संगठन निम्न तरीके से किया जाना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर हमें देखना है कि ऐतिहासिक भ्रमण का जो नियोजन होगा वो किस तरह का होना चाहिए, किस तरीके से होना चाहिए। इसमें उपयुक्त यात्रा स्थल का चुनाव पहला पॉइंट है। तो दोस्तों इसमें भी आपको पॉइंट याद करने हैं, वो चार पॉइंट आप याद कर लीजिएगा। उसके बाद क्षेत्र भ्रमण के संगठन के लिए किन किन बातों का ध्यान रखना है, उसमें उपयुक्त यात्रा स्थल का चुनाव। तो दोस्तों किसी भी इतिहास शिक्षक का अगर क्षेत्र भ्रमण पर अपने छात्रों को ले जाना है तो सबसे पहले महत्वपूर्ण विषय होता है कि वो उस स्थल का चुनाव करे जहाँ पर अपने छात्रों को ले जाना, और साथ ही उस स्थल के माध्यम से वो अपने छात्रों को अधिक से अधिक जानकारी दे पाए। तो यहाँ पर पहला उपयुक्त यात्रा स्थल का चुनाव, ऐतिहासिक यात्रा किस स्थान पर की जाए इस बात का निश्चय किया जाना आवश्यक है। इसमें जलवायु, धरातल को बनावट, विविधताएं प्रमुख हैं। तो दोस्तों अगर हम बात करें किसी भी ऐतिहासिक स्थल के चुनाव की, तो वहाँ पर जलवायु, धरातल की जो भी बनावट है और उसकी जो भी विविधताएं हैं वो सारी प्रमुख हैं, क्योंकि यहाँ पर शिक्षक भौगोलिक दृष्टि से भी इन सब चीज़ों का ध्यान रखेगा कि छात्र को हम ऐतिहासिक स्थल के साथ साथ जो प्राकृतिक सौंदर्य है उस पर भी छात्रों को अधिगम के माध्यम से अधिक से अधिक चीज़ों के बारे में बताना है और साथ ही वो प्रत्यक्ष रूप से उन सब चीज़ों के बारे में देख पाएँगे, सुन पाएँगे, समझ पाएँगे। यहाँ पर हम देखें, हमारे देश में ग्रीष्म काल में प्रायः ऐसे स्थान पर ऐतिहासिक यात्राएँ उपयुक्त रहती हैं जहाँ की जलवायु ना तो अधिक शीतल हो और ना ही कम शीतल हो। तो दोस्तों, यहाँ पर हम बात करें, एक तरह से शिक्षक को जलवायु का भी ध्यान रख के अपने छात्रों को ऐतिहासिक भ्रमण पर ले जाना है। ऐसी जगहों पर ले जाना जहाँ पर ना बहुत अधिक ठंडा हो और ना ही कम ठंड हो। कहने का तात्पर्य यह है कि जो मौसम है वो बिल्कुल सामान्य हो, ना अधिक गर्मी हो, ना अधिक ठंडी हो। धरातल को बनावट के आधार पर ही ऐतिहासिक यात्राएँ की जानी चाहिए। ऐतिहासिक भ्रमण में ऐसे स्थान चुनना चाहिए जहाँ विषय के विभिन्न पाठ्य सामग्री प्राप्त हो सकें। तो दोस्तों, यहाँ पर ऐतिहासिक भ्रमण ऐसी जगहों का होना चाहिए जहाँ पर छात्र अलग अपने यहाँ पर विषय से भी कनेक्ट कर पाएँ, साथ ही वो दर्शन या फिर उनका मनोरंजन भी हो पाए। तो ऐसी जगहों को चुनना चाहिए जहाँ पर शिक्षक उन्हें प्रत्यक्ष रूप से अपने विषय से भी कनेक्ट कर पाए और साथ ही उन्हें उनका मनोरंजन भी कर पाए। तो दोस्तों, यहाँ पर पहला पॉइंट हमने देखा था उपयुक्त यात्रा स्थल का चुनाव। यहाँ पर दूसरा पॉइंट रहेगा यात्रा की व्यवस्था। यात्रा की व्यवस्था संगठन का महत्वपूर्ण बिंदु है। यात्रा किस साधन की से की जाए, बस से, रेल से अथवा किसी अन्य साधन से। इसमें मुख्य विचारणीय बात यह है कि कम व्यय आए, छात्रों को असुविधा न हो और अधिक से अधिक समय अध्यापन करने को मिले। जिन स्थानों पर यात्रा की जानी जानी है वहाँ पहले से समुचित व्यवस्था हो। तो दोस्तों, यहाँ पर यात्रा की व्यवस्था के लिए सबसे पहले ये डिसाइड किया जाना चाहिए कि कौन सी जो किस ट्रांसपोर्ट का प्रयोग करने से ज़्यादा सुविधा होगी, कौन से माध्यम का प्रयोग करने से ज़्यादा सुविधा होगी, बस, ट्रेन या फिर अन्य साधन। तो इसके लिए कितना व्यय आएगा, अधिक से अधिक व्यय अगर आएगा तो अधिक व्यय आएगा तो फिर ये कहीं ना कहीं छात्रों के लिए असुविधा होगी, उनके पेरेंट्स के लिए असुविधा होगी। तो इसके इन सब चीज़ों का अधिक ध्यान रखना है और साथ ही साथ यहाँ पर ये भी ध्यान रखना है कि यहाँ पर छात्रों को अधिक से अधिक समय अध्यापन करने को मिले। यहाँ पर शिक्षक छात्रों को जो भी स्थल दिखाने के लिए ले जा जा, जा रहा है, एक तरह से भ्रमण पर ले जा रहा है, तो वहाँ पर उन सब स्थलों के बारे में डिटेल से बता पाए। जिन स्थानों पर यात्रा की जानी है वहाँ पहले से ही समुचित व्यवस्था हो, एक तरह से वहाँ पर कहीं ना कहीं छात्रों के ठहरने की व्यवस्था हो, इस तरह का इस तरह की व्यवस्था हो जिससे कि कहीं भी असुविधा ना हो छात्रों के ठहरने में, खाने पीने में। अब यहाँ पर हम देखें नंबर थ्री पॉइंट पर है नंबर थ्री पॉइंट पर है घर पर पूर्व तैयारी एवं यात्रा का सामान। शिक्षक को छात्रों को घर पर क्या क्या तैयारी करके जाना है किन किन वस्तुओं को साथ ले जाना है आदि बातों पर प्रकाश डालना चाहिए। मौसम के अनुसार कपड़े, बिस्तर आदि की व्यवस्था समुचित रूप से कर लेनी है। पेंसिल, कलम और डायरी भी रखनी चाहिए। यात्रा के दौरान जो भी महत्वपूर्ण बातें देखने में आए अथवा शिक्षक बताए वह तत्काल अंकित की जानी चाहिए। अन्य महत्वपूर्ण वस्तुओं में प्राथमिक चिकित्सा बॉक्स भी हो जो शिक्षक के साथ अवश्य रहना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर घर पर पूर्व तैयारी एवं यात्रा का सामान एक तरह से यहाँ पर शिक्षक के माध्यम से छात्रों को जो भी निर्देश देने हैं, जिसमें छात्रों से संबंधित बिस्तर, कपड़े और साथ ही अगर वहाँ का मौसम जिस हिसाब से उस हिसाब से कपड़े होने चाहिए और साथ ही खाने पीने के कुछ सामान होने चाहिए और इसके अलावा छात्रों के पास पेंसिल, कलम व डायरी होनी चाहिए। साथ ही शिक्षक को प्राथमिक चिकित्सा बॉक्स, फर्स्ट एड बॉक्स, जिसमें थोड़ी बहुत चोट के लिए अगर अचानक कहीं भी चोट लग जाए किसी को तो वहाँ पर उसके लिए चिकित्सा उपलब्ध हो पाए, इसके लिए शिक्षक के पास ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। और शिक्षक के पास तो फर्स्ट एड बॉक्स रहता ही है, साथ ही अगर जो भी चीज़ें छात्र के लिए व्यक्तिगत हैं वो निर्देश शिक्षक के माध्यम से दिया जाना चाहिए कि क्या-क्या चीज़ें छात्रों को ले जानी है। उसकी एक लिस्ट क्लास में मेंटेन करा देनी चाहिए कि ये चीज़ें आपके लिए आवश्यक हैं। उपयुक्त बातों से के अतिरिक्त जो भी छात्र यात्रा पर जा रहे हैं उनके अभिभावकों की स्वीकृति भी आवश्यक है। तो दोस्तों यहाँ पर जो भी छात्र जा रहे हैं उनके अभिभावक की स्वीकृति आवश्यक है। नेक्स्ट यहाँ पर हम देखते हैं क्षेत्र भ्रमण का कार्यान्वयन। क्षेत्र भ्रमण का कार्यान्वयन अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। इसमें शिक्षक द्वारा बनाई गई योजना एवं संगठन को पूर्ण रूप से कार्यान्वयन करना होता है। जब तक क्षेत्र भ्रमण सफल नहीं माना जा सकता है। छात्र जब क्षेत्र भ्रमण से वापस लौटे तो उन्हें कुछ निश्चित बिंदुओं के आधार लेखन करवाया जाना चाहिए। शिक्षक अपने छात्रों को क्षेत्र भ्रमण के एक एक बिंदु के बारे में बताता चलता है, जिससे छात्र अपनी डायरी में लिखता चलता है। ऐतिहासिक क्षेत्र के विभिन्न भागों के बारे में छात्रों से लिखवाया जाना चाहिए, जिससे छात्र क्रमानुसार अपने विचार व्यक्त कर सके। तो दोस्तों यहाँ पर शिक्षक का मेन मोटिव है अपने छात्रों को प्रत्यक्ष रूप से अधिगम कराना, चीज़ों को देखकर। तो इसलिए शिक्षक का हमेशा इस बात पर ध्यान होना चाहिए कि जो भी चीज़ें शिक्षक देखेगा उन सब चीज़ों के बारे में छात्रों को बताएगा भी, साथ ही उनसे उन सब चीज़ों के बारे में लिखने के लिए भी कहेगा। यहाँ पर हम देखें क्षेत्र भ्रमण के सफल कार्यान्वयन के इतिहास विषय को सजीव, रोचक एवं वास्तविक बनाने का प्रयास किया जाता है। क्षेत्र भ्रमण से छात्र ऐतिहासिक स्थलों का प्रत्यक्ष रूप से अध्ययन करके लाभ प्राप्त करते हैं। शिक्षक इन भ्रमण क्षेत्रों के कार्यान्वयन के माध्यम से कक्षा शिक्षण को रोचक बनाने, इतिहास का ज्ञान कराने, पूर्वजों की उपलब्धियों से प्रेम तथा छात्रों की मानसिक शक्तियों का विकास करता है। तो दोस्तों, यहाँ पर हम देखें, क्षेत्र भ्रमण के माध्यम से शिक्षक शिक्षण को रोचक बनाने के लिए, इतिहास का ज्ञान कराने के लिए और साथ ही जो भी पूर्वजों की उपलब्धियाँ रही हैं, चूँकि यहाँ पर इतिहास, ऐतिहासिक क्षेत्र भ्रमण है तो जो भी हमारे, जो भी ऐतिहासिक स्थल उनसे संबंधित जो भी लोग हैं उनके विषय में, उनकी जो भी उपलब्धियाँ उसके विषय में शिक्षक बताता है छात्रों की, जिससे कि उनकी मानसिक शक्तियों का विकास हो सके। यहाँ पर हम देखिए, भ्रमण से वापस आ जाने पर उनके अनुभव को क्रमबद्ध तथा इतिहास के पाठ से संबंधित किया जाता है। तो दोस्तों, इसके अलावा अगर हम बात करें तो जब शिक्षक छात्रों को भ्रमण पर ले जाता है तो वहाँ पर एक सूची जो मेंटेन करवाता है, जो जो उनके आवश्यक सामान की सूची होती है, तो उसमें उनके आवश्यक सामान की सूची जब भी जहाँ भी वो रुकें तो एक बार अपने सामान को ज़रूर चेक कर लें अपने सूची के अकॉर्डिंग, और साथ ही जो भी सामान वो रखते हैं उन सब चीज़ों की निगरानी वो स्वयं करें। तो इन सब चीज़ों का इंस्ट्रक्शन शिक्षक अपने छात्रों को देता रहता है रास्ते में। और यहाँ पर हम देखें तो जो भी भ्रमण से वापस आने के बाद शिक्षक छात्रों को उनके अनुभव को क्रमबद्ध तथा इतिहास के पाठ से संबंधित करने का प्रयास करता है कि किस तरह से जो भी चीज़ें जो भ्रमण के माध्यम से जो भी प्रत्यक्ष रूप से उन्होंने देखा उसके विषय में वो अपने विचारों को प्रकट करें और लिखें। यहाँ पर हम देखें, शिक्षक इस कार्य को विभिन्न ढंगों, स्पष्टीकरण, वर्णन एवं समाचार पत्रों के लिए तैयार किए गए प्रतिवेदन द्वारा प्रतिरूपों का निर्माण करवा कर पूर्ण कराकर चित्रकला, स्थापत्य कला के नमूने बनवाकर, मित्रों को पत्र लिखवाकर आदि से कार्यान्वयन पूर्ण कर सकता है। तो दोस्तों, यहाँ पर हम बात करें, शिक्षक विभिन्न तरीकों से अपने छात्रों से इस जो भी इन्होंने यात्रा ऐतिहासिक भ्रमण किए हैं उसके विषय में अलग-अलग तरीकों से शिक्षक प्रतिवेदन द्वारा प्रारूपों, प्रतिरूपों का निर्माण करवा सकता है। और साथ ही यहाँ पर हम बात करें, इसके पश्चात छात्रों से उस क्षेत्र भ्रमण का पूर्ण वर्णन लेखबद्ध कराया जाए। तो दोस्तों, एक तरह से शिक्षक के माध्यम से छात्रों का लेख क्रमबद्ध रूप से करवाया जाए, जिसके माध्यम से वो चीज़ों के को और अच्छे ढंग से अपने विचारों के माध्यम से प्रकट कर पाते हैं। इसके अतिरिक्त छात्रों में उन स्थानों के चित्र निर्मित कराए जाएं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो छात्रों से उन स्थानों के चित्र निर्मित कराया जाए तथा चित्रकला के नमूने को आर्ट पेपर पर बनाया जाए। इस प्रकार चित्र नमूने आदि कक्षा में ऐतिहासिक वातावरण उत्पन्न करने में सहायक होते हैं और इतिहास कक्षा में सुसज्जित हो जाते हैं। तो दोस्तों, अगर हम बात करें क्षेत्र भ्रमण के माध्यम से जो भी चीज़ें छात्रों ने देखी उसके कुछ नमूने बनवाए जाएं, साथ ही मानचित्र बनवाए जाएं। और इसके अलावा अगर बात करें तो छात्रों के ये जो मानचित्र बनाए जा रहे हैं वो कक्षा में सुसज्जित करवाए जाए। एक तरह से यहाँ पर इस तरह से करने से शिक्षक अपने छात्रों में ऐतिहासिक वातावरण उत्पन्न कर पाएगा और साथ ही इतिहास से विषय में रुचि उत्पन्न कर पाएगा और जिससे कि वो और भी ज़्यादा प्रेरित होंगे इतिहास विषय को पढ़ने के लिए। तो दोस्तों, आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और ये डिस्कशन अच्छा लगा होगा आप सबको। तो दोस्तों, अगर ये डिस्कशन आपको अच्छा लगा होगा तो एक लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। अगर अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे हमारे सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद।